ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल यह राशी पहले पांच नवंबर 2022 शनिवार का दिन है कार्तिक महा के शुकलबक्ष की द्वादशीत इती है इस दिन प्रदोश का वरत रहेगा जो भक्तिजन माताय में प्रदोश का वरत करते हैं उनको इसी दिन प्रदोश का वरत करना चाहिए शनी प्रदोश का महा पर्व इस दिन रहेगा उत्रा भादर पर नामक नक्षत्र होगा तथा मीन राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पूरदिशा में होंगे इसलिए पूरदिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पूरदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो अद्रक खा करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की प्रातह नो बजे से शुरू हो करके दस बच के तीस मिनट तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपादित नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्रेत्र के पंचांग अथ्वा केलेंडर करनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर की अधि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की तुला राशी में वहीं चंद्रमा मीन राशी में मंगल ग्रह मिथुन राशी में बुद्ध ग्रह तुला राशी में देव गुरु ब्रहस पती जोकी मीन राशी में, शुक्र ग्रह तुला राशी में, शनिदेव मकर राशी में, राहु ग्रह मेस राशी में तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे। इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मिथोन सिंग तुला धनू एवं कुम्भ ये छे राशियां सबसे अधिक भागी शाले रहने वाली है दिन इनके लिए प्रसिद्ध होगा धनलाब के संसर्थ का रिक्षत्र में उन्नती और प्रगती भी इनको प्राप्त हो सकती है त और अधिक से अधिक लोगों को शेर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस्थाई संपर्टी प्रापर्टी के लेंदेन संबंदी कुछ लाबदायक योजनाएं बनेगी घर के बदलाव संबंदी विशय पर भी मातु पूर्ण चर्चा होगी रुके होए अटके होए काम पूरे होंगे अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विदियो में व्यतीत होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भा अलत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शान्ती और मानसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है इसलिए फालतू की गतिविदियों से अपना ध् समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर मे रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तो था आपसे विचारों का आदान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्णुमा बनाएगा अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारतालाब से अपनी किसी समस्या का समा अब हम बात करते हैं करकराशी की मन और अंजन और हास परिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्तता बनी रहेगी बच्चों के सा उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करें और अपनी वस्तू आपका दिन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी अब ही आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रिणता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बनाकर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लॉ आज से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश्वी प्राप्ति होगी आपके अपनी व्यक्तिकत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिलकुल न पड़े क्य आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फायदेबन साबित होगा निकट संबंदियों के साथ प्रापर्टी क को खराब कर सकता है अपने स्वभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पोजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निश्चे ही आपके स्वभाव में एक जो है सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और के रूप में भागवान विष्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारत्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा अज्याकारी रहेंगे स्वास्त में हलकी पुल की परेशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे कुद का या दही का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनेतिक गतिविजियों से जुड़े मित्र आपके लिए महत्त पूर्ण सा समय का भरपूर फाइदा उठाए मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा अपने व्यक्तिगत कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गतिविधियों का नाजाईस फाइदा उठाकर आपको नुकसान पहुचा सकता है बच्चों की गतिविधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्नु जी के मंदिर में कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भगशाली अंक दो होगा भगशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गतिविधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वपुन मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे कहीं से कोई ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर विचार करना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारिय हुए रुके हुए कारियों में वैतित करेंगे इसाई संपती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन हो जाएंगे घार परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई शुब और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे जिनके विशय में आप कु और संतान संबंदी कोई चिंता आपको परिशान करेगी कोई खुशकबरी ऐसी मिलने वाली है जिसे आपकी चिंताएं लगभक समाप्त हो जाएगी उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई भागिशारी रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतीत होगा और घर की सुक्सुविधा संबद्धी कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रवत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के र इशाली अंक और भाग इशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रिशन साधर धन्यवाद